Hello students, last example discuss करेंगे हम, एग्जांपल नंबर 19। क्या कह रहा है देखो, what is the number of ways of choosing 4 cards from a pack of 52 playing card. Total card 52 है, उनमें से 4 कार्ड्स आपको चूज करना है, नंबर ऑफ वेज पूछा है, बिल्कुल आसान। तो फर्स्ट केस अगर मैं कहूँ आपसे, रिक्वायर्ड नंबर ऑफ वेज कितना हो जाएगा, 52 कार्ड्स में से 4, तो 52 फैक्टोरियल अपन 52 में से 4 गया तो 48 factorial and 4 factorial, 52, 51, 50, 49, 48 factorial divide by 48 factorial multiply 4, 3, 2 and 1। अब आ जाओ रेड पर, कैंसिल आउट, 4 से 52 गया, 4 1 जा 4 3 जा 12, 3 से 51 चला गया 17 टाइम, 2 से 50 चला गया 25 time. How much we get, 13 multiply 17 multiply 25 multiply 49। इनको आप सिंपली क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो, 13 multiply 17 multiply 25 multiply 49, 270725, 270725, 270725। ठीक है, मैं कैलसी यूज कर रहा हूँ यहाँ पर, बट आपको नहीं करना है, ठीक है, आप खुद से सॉल्व करना, अपन को टाइम लग जाएगा बस इसलिए। चलो अब आते हैं इसके फर्स्ट पार्ट पर। अब आप इसको ध्यान से देखो क्या कह रहा है ये फर्स्ट पार्ट। ये कह रहा है आप जो 4 कार्ड्स चूज कर रहे हो ना, मतलब ये तो टोटल कार्ड्स हो गए, जो 4 कार्ड के बंडल बनेंगे ना, 4 4 के बंडल, वो किंग क्वीन जैक 1 हो सकता है, इक्की दुक्की आप क्या बोलते हो उसको, मतलब 1 2 3 4 जैसे बोलते हो, मतलब है ना, तो मतलब ये 4 कार्ड के प्लेग बन सकते हैं, ऐसे कितने पेयर्स बन सकते हैं 4 4 कार्ड्स के, इतने पेयर्स बन सकते हैं। मेरा ये आंसर है फर्स्ट पार्ट के लिए। अब फर्स्ट पार्ट क्या बोल रहा है इसका मतलब, ये फर्स्ट क्वेश्चन में जो बोल रहा था ना उसका ये टोटल है, ये एक तरीके से total ways, total ways of selecting 4 cards from 52। अब फर्स्ट बोल रहा है इन टोटल में से 4 कार्ड ऐसे बनाओ जो कि सेम सूट के हों। क्या कहा मैंने, 4 कार्ड ऐसे बनाओ जो कि सेम सूट के हो। ठीक है भाई, फर्स्ट पार्ट देखो अब आप, भाई जो कार्ड है वो सेम सूट का मतलब क्या होता है, या तो वो स्पैड होने चाहिए, या तो वो क्लब होने चाहिए, या फिर वो हर्ट होने चाहिए, या फिर वो डायमंड होने चाहिए। ठीक है, ठीक है भाई। अब मैं कह रहा हूं या तो ऐसा हो सकता है कि टोटल, भाई ये इनकी काउंटिंग कितनी होती है, इनकी काउंटिंग 13 13 होती है भाई, या तो जो आपके पास रिक्वायर्ड नंबर ऑफ वेज जो होंगे इस केस में, वो सुनना आप, थर्टीन कार्ड टोटल है, उनमें से जो फोर निकल के आएंगे वो सेम कंडीशन हो सकती है, ठीक है सर। या फिर ऐसा हो सकता है कि जो थर्टीन कार्ड है उनमें से फोर कार्ड निकले, या तो इन थर्टीन में से फोर कार्ड हो या फिर इन थर्टीन में से, भाई सेम सूट बोला ना, तो या तो स्पैड में से होने चाहिए या फिर क्लब में से होने चाहिए या फिर हार्ट में से होने चाहिए या फिर डायमंड में से हो, किसी में से भी हो सकता है ना ये तो, तो ऐसा फिक्स थोड़ी है। तो, तो हर फोर पेयर जो होंगे वो आपको ऐड करने पड़ेंगे एक तरीके से, ठीक है। अब ये कितना हो गया भाई, आप टू प्लस टू प्लस थ्री है तो टू है, क्या बोलते हो उसको, टू टू फोर सिक्स बोलते हो। मैं इसको क्या बोल सकता हूँ, थ्री मल्टीप्लाई टू बोल सकते हैं ना इसको, हाँ एक ही बात है। तो यहाँ भी एक काम करो, four multiply thirteen C four बोल दो इसको, four multiply thirteen factorial upon thirteen minus four factorial कितना हो जाएगा आपके पास, नाइन फैक्टोरियल, ठीक है, एंड फोर फैक्टोरियल। ओके आगे देखो, four multiply thirteen multiply twelve multiply eleven multiply ten multiply nine factorial divide by nine factorial multiply four multiply three multiply two, nine से नाइन कैंसिल आउट हुआ, ठीक है, मैं ले लेता हूँ यहाँ पर ब्लैक, फोर से फोर कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, थ्री टू जा थ्री टू जा सिक्स, सिक्स से ट्वेल्व चला गया टू टाइम। फाइनली क्या बच गया आपके पास वैल्यू देखना, फाइनल वैल्यू बच गई हमारे पास thirteen multiply two multiply eleven multiply ten. Simply आप इसको क्या कर दो, मल्टीप्लाई थर्टीन टू जा कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स, और ये कितना हो गया one one zero. How much we get, two eight six zero आपके पास आंसर आ गया है, two eight six zero. Note down कर लेना भाई आप इसको। यहाँ तक बताओ मेरे हिसाब समझ में आ गया होगा सभी को, ठीक है सर, यहाँ तक क्लियर है सभी को, आगे बढ़ू, ठीक है, पॉज करके एक बार नोट डाउन कर लेना इसको। नेक्स्ट केस आते हैं सेकंड केस पर। अब सेकंड देख क्या क्या रहा है, four cards belong to four different suits. अब ये तो भाई अचंभे वाली बात हो गई, क्या कह रहा है ये, मतलब कि फोर कार्ड निकालो और वो फोर डिफरेंट सूट से होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ वेज होंगे वो क्या होंगे भाई, थर्टीन कार्ड आपके पास स्पैड है उसमें से या तो एक होगा, थर्टीन कार्ड क्लब का है उसमें से एक होगा, थर्टीन कार्ड हर्ट का है उसमें से एक होगा, थर्टीन कार्ड उसका है आ, क्या बोलते हैं डायमंड का है उसमें से एक होगा। भाई फोर डिफरेंट सूट्स में से होने चाहिए चारों कार्ड, इसका मतलब सब में से एक एक होने चाहिए ना। तो इस बार क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, एडिशन नहीं करेंगे, एडिशन नहीं करेंगे क्योंकि यही आपके पास पूरा पेयर बनेगा। यहां तक समझ में आया, ठीक है भाई। अब आप मुझे बताओ थर्टीन सी की पावर वन है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ सर, इसका मतलब हुआ थर्टीन का factorial divide by thirteen minus one यानी कि ट्वेल्व का फैक्टोरियल मल्टीप्लाई वन का फैक्टोरियल, यही हुआ इसका मतलब। Thirteen multiply twelve factorial upon twelve factorial, thirteen thirteen cancel out, मतलब कि थर्टीन बच के आ रहा है कुल मिला के इन शॉर्ट। थर्टीन सी वन का मतलब हो गया थर्टीन, इसका मतलब ही थर्टीन, इसका मतलब ही थर्टीन, इसका मतलब ही thirteen. How much we get, thirteen की पावर फोर।
अब आप इसको सॉल्व कर लो, 13 की पावर 4 कितनी होती है, 13 की पावर 2 हो जाएगी आपके one, अ, sixty nine, one sixty nine को आप मल्टीप्लाई कर देंगे अगेन 169 से, twenty eight five six one, twenty eight five six one, ये आपके पास फाइनल आंसर हो जाएगा। चाहो तो ये भी छोड़ सकते हो। आगे बढ़ूं, कोई दिक्कत वाली चीज नहीं है यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट देते हैं अपन थर्ड वाले केस पर। तो देखो फेस कार्ड क्या है आपके पास। अब आपको पता होगा कि हर एक के अंदर फेस कार्ड होते हैं, एक किंग होता है, एक क्वीन होता है और एक जैक होता है। हर एक के अंदर, हर एक के अंदर ऐसे 4 पेयर्स होते हैं, 2 तो रेड के एंड 2 ब्लैक के। तो 3 2 ज़ा 6, फिर 9 और फिर 12, यानी कि टोटल हमारे पास जो फेस कार्ड होते हैं, टोटल जो हमारे पास फेस कार्ड्स होते हैं वो कितने होते हैं हमारे पास 12 होते हैं। टोटल फेस कार्ड्स में से चूज कितने करने हैं, चूज तो वही करना है 4 जो स्टार्टिंग में बोला है इसने। तो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ वेज जो आया वो कितना आया आपके पास देखना, ट्वेल्व सी फोर। इसको सॉल्व करो, twelve factorial divide by twelve में से 4 गया, eight factorial multiply four factorial, twelve multiply eleven multiply ten multiply nine multiply eight factorial divide eight factorial multiply four multiply three multiply two, eight से आठ कैंसिल आउट हुआ, बिल्कुल सर हो गया। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल आउट हुआ, ठीक है, टू से टेन चला गया five time, how much we get eleven multiply five nine ज़ा फोर्टी फाइव, मल्टीप्लाई कर लो forty five and ten plus one लिख सकते हैं, four fifty plus forty five, five nine four, ये लो, ये हो गया आपके पास आंसर क्वेश्चन नंबर थर्ड के लिए 495, ठीक है, ये हो गया थर्ड पार्ट कंप्लीट। नेक्स्ट आगे देखें, चलो नेक्स्ट आते हैं अपन भैया किस पर, फोर्थ केस पर। अब देखो क्या कह रहा है, two are red cards and two are black cards, focus करना है इस बार। इस बार ये बोल रहा है कि ऐसे कार्ड चूज करो। अब मुझे बताओ कि जो रेड कार्ड चूज होंगे वो टोटल रेड कार्ड में से चूज होंगे। टोटल रेड कार्ड कितने हैं आपके पास, मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर directly required number of ways directly लिख रहा हूं मैं यहाँ पर। टोटल रेड कार्ड है कितने मेरे पास, 26, तो 26 में से सेलेक्ट करूंगा मैं 2 red card and 2 black card. अब मैं यहाँ पे प्लस का साइन नहीं लगाऊं, क्यों, मल्टीप्लाई का साइन लगाऊं, क्यों, क्योंकि एक पेयर है ये, दो इसमें से है, दो इसमें से है, एक साथ लेना है, है ना। और 26 ही ब्लैक कार्ड है, उसमें से भी 2 ब्लैक कार्ड चाहिए आपको, 26 ब्लैक कार्ड है उसमें से 2 चाहिए, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ 26 फैक्टोरियल डिवाइड 26 में से 2 चला गया, कितना हो गया 24 फैक्टोरियल, और फिर अगेन 2 फैक्टोरियल, ठीक है सर। अब इसके ऊपर देखो ये सेम वैल्यू है यहाँ पर, तो इसके ऊपर क्या लगा देता हूँ मैं, पावर 2 लगा देता हूँ। यहाँ पे पावर क्या लगा देता हूँ, 2 लगा देता हूँ। बताओ समझ में आया क्या, बिल्कुल आ गया सर। अब आप इसको सॉल्व कर लो, 26 multiply 25 multiply 24 factorial divide by 24 factorial multiply 2 multiply 1, power के अंदर है 2, कैंसिल आउट, 2 से 26 चला गया 13 टाइम, यानी थर्टीन मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव की पावर क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। अब कैसे सॉल्व करना है, थर्टीन ट्वेंटी फाइव है, थर्टीन मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव कर लो, कितना आ रहा है थ्री टू फाइव, और इसका क्या कर दो, स्क्वायर कर दो, मतलब कि इसको वापस से मल्टीप्लाई कर दो थ्री टू फाइव से, one zero five one zero five six two five, one zero five six two five, ये लो, हुआ नहीं हुआ आंसर, बिल्कुल हो गया सर। ये हो गया फोर्थ केस कंप्लीट। अब आते हैं नेक्स्ट फिफ्थ केस पर। यहाँ तक एक बार पॉज कर फिर कॉपी करेंगे आप लोग। सिक्स देखेंगे केस। फिफ्थ केस क्या कह रहा है भाई आपको, cards are of the same colour. अब आप मुझे बताओ, यहां पर भी रिक्वायर्ड नंबर ऑफ वेज, अब इसने बोला कि कार्ड एक कलर के होने चाहिए। अब एक कलर के दो ही कार्ड हैं, मतलब दो ही कलर है हमारे पास, एक रेड है और एक ब्लैक है। तो या तो 26 टोटल कार्ड्स में से 4 कार्ड रेड आ जाएंगे, या फिर 26 टोटल कार्ड ब्लैक में से 4 कार्ड ब्लैक हो जाएंगे। अब मुझे यहाँ पे प्लस लगाना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि ये 4 पेयर अलग काउंट होंगे, ये 4 पेयर अलग काउंट होंगे। समझ में आया? ठीक है, तो यहां पर ये 2 वैल्यूज है, मैं 2 मल्टीप्लाई कर सकता हूं 26 सी 4 कर सकता हूं, बिल्कुल कर सकते हैं सर। अब इसको सॉल्व करेंगे कैसे देखना, 2 मल्टीप्लाई 26 फैक्टोरियल डिवाइड बाय 26 में से 4 चला गया, कितना बचेगा, 6 में से 4 गया 2, 22 factorial multiply 4 factorial, okay, 2 multiply 26 multiply 25 multiply 24 multiply 23 multiply 22 factorial, divide में आ जाओ 22 factorial multiply 4 multiply 3 multiply 2। अब आ जाओ ब्लैक पर, ऑल ब्लैक कैंसिल आउट, ठीक है, 4 3 ज़ा 12, 12 2 ज़ा 24, ठीक है, 2 से 2 cancel out, how much we get, 26 multiply 25 multiply 2 multiply 23, multiply कर दो इनको, कितना आ रहा है ये 26 multiply 25 multiply 2 multiply 23, कितना हो गया ये 29,900 हो गया आपके पास, 29,900 हो गया आपके पास, ठीक है क्या, बिल्कुल सर ठीक है। तो ये होता है कंप्लीट आपके पास फिफ्थ पार्ट एग्जाम्पल नंबर 19 का, और यहाँ हमने कंप्लीट कर लिया एग्जाम्पल 9। देखो इसके अंदर क्या है, थोड़ा सा कैलकुलेशन का आप ध्यान देना, मतलब ये इस टाइप के जो क्वेश्चन है उनमें थोड़ी लेंथी कैलकुलेशन तो होती है, बाकी में तो छोटी मोटी होती है। बाकी ये जो क्वेश्चन होता है लाइक 52 कार्ड्स में से चूज करना है या बहुत बड़ी वैल्यू में से चूज करना है, वहां आपको मल्टीप्लाई एंड डिवाइड बहुत सोच समझ के करना चाहिए, है ना। मल्टीप्लाई में बहुत मोस्टली मिस्टेक्स होती है स्टूडेंट्स के, और ये होते ईजी है, ऐसा कुछ नहीं, बट कोई ना कहीं एक दो वैल्यू जो है ऊपर नीचे हो जाती है, ध्यान थोड़ा डाइवर्ट हुआ नहीं, खेल खत्म, ठीक है। तो ऐसे मिस्टेक मत करना और प्रैक्टिस जरूर करना, खुद से सॉल्व करना है, ऐसा नहीं मल्टीप्लाई तो सर आती है अपन को, ऐसा नहीं करना है, खुद से करोगे कई बार टीचर्स के भी गलत हो जाते हैं मल्टीप्लाई, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, है कि नहीं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो फिर आप लोग तो फिर मतलब अभी तक प्रैक्टिस करी नहीं है तो उसके बिना कैसे कर सकते हो, है ना। तो खुद से प्रैक्टिस करना, खुद से मल्टीप्लाई करना, ताकि आपका आंसर एकदम परफेक्टली निकले, ठीक है। एग्जाम्पल 19 कंप्लीट, नेक्स्ट हम मिलेंगे एक्सरसाइज 6.4 पर।